नामबर 6 वोलकैनो बोर्डिंग नाइक कारगुआ दोस्तों कहते हैं कि दुनिया में सरफिरे लोगों की कमी रही तो आज आप इन लोगों की ही मिसाल ले ले एडवेंचर किन्शो के इन लोगों ने एक्टिव वोलकैनो को भी नहीं बख्षा आम तोर पर सरफिंग समंदर की लहरों पर की जाती है पर यहां पर सरफिंग एक्टिव वोलकैनो के उपर की जाती है ये लोग दुनिया भर में एक्टिव वोलकैनो ढूंटते हैं और फिर बोर्ड पर बैठ कर नीचे फिसलते हैं नीचे आते वक्त इनकी स्पीड 85 किलो मीटर पर आवर होती है नीचे आते वक्त राइडर का मूँ दूल और मिट्टी से भर जाता है